आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विग्यान, भौतिक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन की फोड़ो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ। अभी डाउटनेट कर यात्रियो सहित यान का कुल डरव्यान छेटियजी है।만 यात्री यान में बयाम आधिकर के अपना डरव्यान 90 केजी कर लेते हैं तो यान किस वेकसे चलेगा, यह हमें बताना है। तो इस कोशशन में मारे पास क्या दिया है। लिग दो मोटे आंत्रीच यात्रा, मोटे आंतरिच यात्रा जिन में प्रतेक का दर्बेमान क्या है 120 kg हैं दो आदमी है जो आंतरिच में आत्रा कर रहे हैं उनका दर्बेमान क्या है 120 kg ऐसा कोशन में हमें दिया है एक बंद आंतरिच यान में आत्रा कर रहे हैं यान बाहरी अंतरिच में सभी पदार्थों से दूर बिना किसी बाहरी बलके एक समान बेग 15 km प्रतिसेकंड से चल रहा है जो हमारा वायवान का वेग है वेग क्या दिया हुआ 15 km प्रतिसेकंड इस कोशन में हमें दिया हुआ है और जो इसमें आत्री बैठे अभि इस समय जब हमारा वायवान का वेग 15 km प्रतिसेकंड था तो इसमें जो आदमी बैठे थे जिनका दरब्यमान का था 120 kg और दूसरा भी आदमी जो था कोशन में दिया है उसका भी दरब्यमान क्या 120 kg था यह हमारे Y1 में बैठे थे और उस समय Y1 क्या था अंत्रिच में गती कर रहा था बिना किसी बाहभल के जिसका वे क्या था 15 km प्रती सेकेंड अब कोशन में कहा जा रहा है कि यात्रियों सहित यान का कुल द्रब्यमान यह हमारे यात्रियों के द्रब्यमान थे 120-120 kg की दो यात्रियों थे प्लस इसमें जो Y1 का द्रब्यमान था सम मिला करके टोटल जो द्रब्यमान हो जाएगा हमारा कितना था 600 kg कोश्चन में दिया हुआ है 600 kg किसका मिलाके Y1 का प्लस इन दोनों आदेमियों का द्रब विमान मिला करके हमारा क्या था 600 kg कुल द्रब विमान दिया हुआ था यदि याती यान मिन बैयाम आद ही करके अपना द्रब विमान 90 kg कर लेते हैं यह हमारा सुरुवातista condition था बाद में क्या होता है यात्री बयाम करके अपना ये जो दरब्यमान था क्या गता यान किस वेग से चलेगा तो इस केस में हमारा जो वाईवान का वेग होगा उसका वेग हमें बताना है तो जैसा कि हमें पता है कोई भी वस्त अगर अंतरिच में गती करती है तो उसमें क्या होता है उसमें दरब्यमान का कोई भी मतलब नहीं रहता जो इस सारे चीज़े दरब्यमान था कि वह पहले 120 kg था बाद में 90 kg कर लिया इससे उसके बेग में कोई भी फरक नहीं पड़ेग तो अगर कोई भी हवा नहीं है कोई भी भारी बल नहीं है तो उसके बेग में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा दरब्यमान जैसे ही वह अंतरिच में जाएगा जो हमारा भार होता है वस्त का नगड हो जाता है वस्त पे भार का कोई भी अनुभाव नहीं होता है चाहे आप आप दरव बिमान 1 kg कर ले, चाहे आप दरव बिमान 120 kg कर ले, दर बिमान का कोई भी फर्क इसके वेग में नहीं पड़ेगा, तो दरव बिमान घाटाने के बाद भी जो हमारा वायवां का वेग होगा, तो कितना रहेगा तो भारहिन के case में आप दरबिमान कुछ भी कर दें उसका भारहिन दरवस्तु का दरबिमान नगड़ी रहेगा वो भारहिन महसूस करेगा तो जो आईवान का बेग होगा उसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या 15 km 30 सेंड ही रहने वाला करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सो चार सो चार सो पर